जैसे आपने इतने सारी जो बोरर्स के बारे में बताया तो इनका जो रोग थाम को जो तरीका है वो सामान नहीं है मतलब सबका एक जैसा ही है फिर अलग-अलग है परन्तु जैसे कुछ ऐसे इंसेक्टिस है जैसे मैंने बताया भी कुछ परसीटाइड्स हैं जो बायो एजें पाई पेसी दवा आती है उसका 375 ml प्रती हेक्टेर के हिसाब से इसका खेत में अगर डाल दें तो कंट्रोल हो जागा है तो दवाई को पानी के साथ भोल बना करके और उसमें एक और कीड़ा है जो अरली शूट बोरर बोलते हैं अगेती कीट है शुरुआती अवस्था मे हैं जब 30-40 दिन का पाउदा होता है उस टाइम को कीट आता है तो उस टाइम पर अगर इसको डालें इस दवा को तो कंट्रोल कर लेता है वह वर शुरुआ अपमे जैसे पाउदा थोड़ा बड़ा होता है उसी समय वह कीट आएगा और और शेद करके नुकसान करता है और उसका बढ़वार रुख जाती है, तो ख्लोरेंट्रेनिली प्रोल का प्रयोग कर सकते हैं, और जैसा मैं बताया, टाप बोरर और दूसरे बोरर्स हैं, इसको भी ख्लोरेंट्रेनिली प्रोल का 375 ml दवाग से, एक बार अगर आप मई जून के महीने में एक बार प्रयोग कर द करते हैं, तो इससे टाप बोरर का जो जनरेशन बनती है, एक तीसरी जनरेशन आती है, जो जून जुलाई में, और अगस्त के महीने के बाद चौति जनरेशन आती है, तो ये दोनों जनरेशन तक ये काम करती है, क्योंकि ये दवा काफी 90 दिन से 100 दिन तक उसका असर रहता तो एक बार दवा प्रयोग करने से भी काम हो जाता है अगर अगर क्लो इंटरिनली प्लॉल बजार में नहीं आपको मिल पा रहा है थोड़ी महंगी दवा है तो आप चाहे तो आप फिर्परोनिल भी यूज़ कर सकते हैं फिर्परोनिल का पांच परसेंट करके उसकी दवा आ तो उसका एक से डेल लीटर उसका डोज है वो उसको भूल बना के कर सकते हैं। घेतो सर हुई कीडों की बात अब बात करते हैं रोगों की। गन्य में कौन-कौन से रोग लगते हैं। इसमें गन्य में प्रमुक रूफ से जो रेडराट लगता है, अगर आप देखें ये रेडराट है, इसको अगर आप इसको सून के देखेंगे तो जैसे सिर्के की महकाती है, उसी प्रकार से इसमें महकाती है, ये एक रोग है जो कि गन्य में काफी प्रकॉप करता है, और इस इसके अलावा इसका क्या नुकसान है क्या नुकसान है इससे पूरा खेट सूख जाता है और इसमें अक्सर करके ये चुकि गन्ने में बीज गन्ना ही होता है गन्ने से गन्ना आगे ले जाते हैं अगर किसी भी खेट से में अगर पहले से रेड राट का प्रकोप है लाज आगे भी बढ़ जाए. तो किसान भाहीन सो हम यही कहेंगे, कि जब भी आप बीज का चुनाव करें, तो ऐसे खेट से चुनाव करें, जिसमें किसी भी प्रकार का रोग ना हो, रोग ग्रसित नहीं होना चाहिए. और जिस खेट मेरे पहले से रोग है, तो उस उस में कोशिश केरें कि एक साल कम से कम गनह ना लगाएं, कोई और फसल ले लें, धान ले लें, कोई और फद्साय कोई और फसल ले लें, अगली वर्द से गन step ले लगाएं. क्योंकि रोगों के जितने भी खीतोल मोत प्लिषिंग से हमें आगें, टो इसी तरह से कुछ और रोग हैं एक विल्ट है सुखhake रोग आता है ईसी तरह से और भी यह स्कैल्ड है यह एक बिमारी देखें इसको इसको स्माट बिमारी यह बन जाता है तो इस तरह के भी रोग आते हैं तो मुक्यता रोगों के लिए अगर कुछी भी खेट में अगर रोग है तो आप उस खेट से रोग को पहले रोग ग्रसित पौधे को तो निकाल के बाहर कर दें दूसरी चीज कि उस खेट से अगली बार रैटून क्रॉप न लें जो खेट एक बार गन्य में रैटून क्रॉप लेते हैं एक बार में क्रॉप होती काट करके रैटून क्रॉप लेते हैं तो रैटून क्रॉप को अवाइड करें तिसरी बात है कि जब भी यहां पर रोग नहों और गन्ना लगाते समय भी जब आप छोटे छोटे टुकडे बना करके गन्ना लगाते हैं उस समय भी आप ध्यान दें कि उसमें रोग ग्रसित कोई गन्ने का बीच नहों